पाक फजाया ने बरवक्त कारवाई करते हुए दो भारती तयारों को मार किराया था और एक भारती पाइलट को गिरफतार कर दिया था अभी नंदन को तो चंद दिन की कैद के बाद रहाई मिल ही गई थी मगर उनकी गिरफतारी कैसे अमल में आई इंडियन जहास के गरने के बाद क्या हुआ और अभी नंदन की बाकियाद जो चोड़ गए थे उनके साथ क्या किया गया ये बात जादातर लोग नहीं जानते और अगर आप भी इन ही लोगों में शामिल हैं तो परेशान मत हो क्यूंकि आज की इस वीडियो में हम आपको मुकमल तफसीर बताएंगे कि आखर उस वक्त शुरू से लेकर आखर तक हुआ क्या था हुआ कुछ ऐसे था कि लाइन ओफ कंट्रोल से चार किलो मीटर के फास्वे पर पाकिस्तान के जिर इंतजाम कश्मीर के जिला समाही के अलाके हुडा में पहाड़ी की चोटी पर बने घर में रहने वालों ने दो धमाकों की आवाजे सुनी इस हासे से एक ही दिन पहले इंडियन फजाया की पाकिस्तान की हदूत की खिलाव वर्जी और बाला कोट के करीब बंबारी के बाद दोनों मुलकों के दरम्यान हालात इंतहाई कशीदा थे और सुब सही जहाज उड़ने की आवाजें पाकिस्तान में सुनाई दे रही थी इसी लिए किसी ने ज्यादा तवज्जो नहीं दी कि ये जो हादसा थमाका है ये किस चीज़ का है लेकिन थोड़ी ही देर बाद जब आसमान में दूएं उड़ते देखे गए जो कुछी देर बाद आग के नरंजी गोलों में तब्दीर हो गए पहले तो वहाँ के रहाईशियों ने समझा के हो सकता है कोई पाकिस्तानी जहाज गिरा हो क्योंके जहाज तो हवाई गश्ट पर थे लेकिन अभी करीब ही मुझूद लोग ये सोच ही रहे थे के साथ ही पहाडों पर कोई पैराशूट से उतरता नजर आया पहले तो पैराशूट को देख कर लग रहा था के ये दरत पर गिरेगा लेकिन फिर पाइलट ने महारत से इसका रुख मोड़ा और आराम से पहाडी के उपर हमवार जमी पर उतर गया जब पैराशूट बहुत नीचे आया तो उसकी रसी के साथ लगे इंडिया के जंडे से वहाँ के अलाका मकीनों को पता चल गया कि ये पाइलट इंडियन पाइलट है और उन्हें बाद में ये भी मालूम हो गया कि इसका नाम अभी नंदन है अभी नंदन जब नीचे उतरा तो चंद कदम आगे बढ़के उसने हाथ में पस्तौल थाम रखी थी उसने वहाँ के अलाका मकीनों पर तान कर एकदम से सवाल किया क्या ये इंडिया है या फिर पाकिस्तान अलाका मकीनों ने महमान को बगैर एक लम्हे की भी भिनक पड़े कमाल महारत से पस्तौल थामे विंग कमांडर अभी नंदन को जवाब दिया सर्व आप इंडिया में हैं जिस पर अभी नंदन ने पूछा कौन सा अलाका है तो उसे ये बताया गया कि ये इलाका किला इलाका है ये सुनते ही अभी नंदन पहाडी में बनी एक छोटी सी को में कमर टिका कर नीम दरास होगया अपना पिस्तौल पेट पर रखा और दोनों हाथ उठा कर जैहिंद का नारा लगाया अभी तक अभी नंदन को ये अंदाजा था कि वो इंडिया के किसी गाउं में उतरा है लेकिन इतनी देर में हुडा के दीगर रहाश्य भी पहाडी के नीचे जमा हो गए थे जिन में से किसी ने पाकिस्तान, जिंदाबाद और पाक फौज, जिंदाबाद का नारा लगाया इसी तरह अभी नंदन को खबर हो गई कि वो इंडिया में नहीं बलके पाकिस्तान में है और वो फॉरंग से चुकनना हो गया अभी नंदन ने अपनी पत्लून पर नीचे की तरफ बनी जेब का एक बटन खोला और एक हाट से चोटा सा कागज निकाल कर उसका चोटा सा तावीज बनाया और उसे निकल गया फिर एक और कागस निकाला जो के थोड़ा बड़ा था इसके छोटे छोटे टुकडे किये और फिर तेजी से पहाड़ी से नीचे की तरफ भागया कुछ लोगों ने अभी नंदन को रोकने के लिए इस पर पत्थर बरसाए थोड़ी देर सड़क पर भागने के बाद अचानक से अभी नंदन ने अपना रुख उस चाने मोड़ लिया जहां से जहास के मलबे का धुआ आसमान की तरफ उड़ता दिखाई दे रहा था ताकुब करते लोग फिर उसके पीछे भागे एक जगा पर पानी का नाला देखकर अभी नंदन में इसने चलांग लगा दी और देहातियों ने नाले के गिर्द घेरा डाल दिया जब अलाका मकी नाले तक पहुँचे तो फोजी वहां आ चुके थे एक फोजी ने पानी में चलांग लगाई और फॉरन से अभी नंदन को दबोच लिया फोजी के साथ गाउं वाले भी पानी में उतर गए फोज को देखते ही अभी नंदन ने पस्तॉल एक बार नीचे रखा और हाथ उपर उठा लिये जिसके बाद पाकिस्तानी फोर्स उन्हें गिरफतार करके गाड़ी में डाल कर ले गई अभी नंदन को तो तैयारा गिरने के कुछी देर बाद रासत में ले लिया गया था ताहम उनके जहास का मलबा कई रोज तक हूडा से मुलहका कोटला महले में पड़ा रहा अभी नंदन के कबजे से मुख्तलिफ समान भी बरामत हुआ था जिसमें एक पिस्तोल, गोलिया, नक्षे और दीगर काख़ाद फगरा शामिल है गिरफतारी के बाद भारत के गिरफतार पालिट ने पाक आर्मी के अच्छे सलूक की तारीफें की थी और अब आपको बताते हैं कि गिरफतारी के बाद क्या हुआ था कैसे वो एक डायलोग बहुत मकबूल हुआ जो पूरा एक साल गुजर जाने के बाद भी सबको याद है या पिर हमेशा याद रहेगा मुक्तलिफ मीम्स भी सोशल मीडिया पर इस हवाले से घूम रही है वो है टी इस फंटास्टिक भारती विंग कमांडर अभी नंदन को तो उस वक्त ये मालूम नहीं था कि उनका ये बोला जाने वाला डायलोग मकबूल हो जाएगा और इसके बोलने के बाद वो कितने बदनाम हो जाएंगे यही वज़ा है कि सोशल मीडिया पर आज भी ये डायलोग वाइरल है सिर्फ यही नहीं एक और जुमला अभी नंदन की जानब से बोला गया था वो था जब भी उनसे पाक आर्मी की जानब से गिरफतारी के दुरान कोई भी सवाल पूचा जाता तो वो एक ही बात दोहरा रहे थे ये जवाब भी खासा मकबूल हुआ जिसे आज भी पाकिस्तानी अवाम तंसो मजा के लिए इस्तमाल करती है और अब कुछ बात कर लेते हैं उस दिन के सबसे दिल्चस्प हिस्से की जहां गिरफतारी के बाद बारती पालिट ने पाकिस्तान की फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी का इतराफ करते हुए कहा था कि वो टार्गेट की तलास में भारत की हदूद से निकल कर पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हो गए और हादिस्ते का शिकार हो गए जिसके बाद पाक फोच ने यहां से मलबा हिटा लिया जहां यह सारा वाकिया पेश आया था लेकिन अभी नंदन के तबास चुदा जहाज के कई चोटे चोटे टुकडे आज भी उसी जगा पर मिल जाएंगे जहां पर वो आज से एक साल पहले गिरे थे सिर्फ यही नहीं पाक फोच ने अपने इस कार नामे को दुश्मन के लिए हमेशा के लिए इबरत का निशान बनाने के लिए सिर्फ अभी नंदन का मुझसमा पी एफ म्यूजियम में रख दिया है बलके मिग 21 जहाज के कई हिस्से भी नुमाइस के लिए वहां म्यूजियम में रख दिये गए हैं म्यूजियम में जहाज को गिराए जाने के मनाजिर तस्वीरी शकल में रख दिये गए हैं और उनको वापिस भारत के हवाले किये जाने की तसावीर भी म्यूजियम की गैलरी का हिस्सा बना दी गई है गैलरी में मैस के चाय के एक कप के बदले मिग 21 जहाज वसूल करने का रसीदी बिल भी आवेजा कर दिया है ये वो ही मग है जिसकी टी अभी नंदन को बहुत फंटास्टिक लगी थी और सिर्फ यही नहीं कुछ दिन पहले अभी नंदन के जेरे इस्तमाल मिग 21 बाइस जहाज के वो चार मिजाईल भी दिखाए गए जिसके जरीए भारत ने हमेशा से ये दावा किया था कि इन मिजाईलों ने पाकिस्तान का F-16 जहाज मार गिराया था नाजरीं दो मिजाईल अपनी मुकमल असल हालत में जबके दूसरे दो मिजाईल जुजवी हालत में हैं अभी नंदन का जहाज 22 बिग 21 जब गिराया गया जिसकी वज़ा से दो मिजाईल जुजवी तोर पर पाय जाते हैं कि हम सब ये जानते हैं कि किस तरह से भारत इस वाज़े हकीकत से नज़रे चुराता आया है और दावा ये करता आया है कि पाकिस्तान ने नहीं बलके भारत ने पाकिस्तान के तैयारे मार गिराए थे लेकिन भारत वाले जानते नहीं हम सबूतों और गवाहों के बगएर बात नहीं करते तो जनाब सबूत ये चारों मिजाइल आपके सामने हैं और अगर आप गवाह लेना चाहते हैं तो अपने विंग कमांडर अभी नंदन को उड़ा में अभी एक बार फिर से बेज़ें वहाँ उन्हें एक बर फिर से फंटास्टिक टी भी बिलाई जाएगी और फंटास्टिक सी पाकिस्तानी अवाम की जानिब से फंटास्टिक से गवा भी मिल जाएंगे जिन्हों उन्हें पाकिस्तान को इंडिया बताकर नहायत अच्छा खासा बेवा कूफ भी बनाया था और उसके बाद उनकी दुर्गत भी बनाई थी और सुनो हमें याद है सब तुम्हें याद हो के ना याद हो हम 27 फरवरी का ये दिन भारत को हमेशा एक ड्राउने काप की तरहां याद करवाते रहेंगे कि कैसे पाकिस्तान ने इस शरारत की भारत को फंटास्टिक सी सजा दी थी अगर हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इससे लाइक करें, कॉमेंट करें और शेयर भी करें कबरों की तेज तर अपडेट के लिए एक्सपोजिट को सबस्क्राइब करें